जी दोस्तों, आज हम मैं आपको इंडोनेशियन स्टूडेंट्स की, इंडोनेशियन लोगों की एक हकीकत बताता हूँ। अगर इनके पास एक्सेस फूड हो तो अगर तो ये क्लास में हैं तो वहाँ पर रख देंगे या हॉस्टल में हैं तो वहाँ पर रख देंगे और या तो लिख देते हैं Ambil aja buat yang mau it mean take it if you want. So this written actually in Bahasa and I translated into English. ये जो मुझे तो आदत इनकी बहुत अच्छी लगी है ये, लेकिन ख़ुद तो ये समझते हैं, अगर क्लास में हो या हॉस्टल में हो, ख़ुद ये समझते हैं कि ये खुराक या खाना पड़ा हुआ है, ये हम ले सकते हैं या नहीं। लेकिन जो फॉरेनर है, जिस तरह मैं हूँ तो हम लोग या तो पूछ लेते हैं इनसे या फिर इस तरह ये लिख देते हैं। अगर ज़्यादा खाना हो तो इसमें कोई ममानत नहीं है, कोई भी उठा सकता है।